Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class tenth ICSE M.L Aggarwal exercise 2 के क्वेश्चन नंबर 9 से आपको बताएंगे। ओके बेटा, देखिए क्या कह रहा है। Mohan has a recurring deposit account in a bank for 2 years at 6% per annum simple interest. If he gets rupees 1200 as interest at the time of maturity, find the monthly installment, the amount of maturity. ठीक है बेटा, देखेंगे कैसे करना है सोल्यूशन। ठीक है, समझना बेटा अच्छे से। एन की वैल्यू दी हुई है 2 इयर्स। 2 इयर्स का मतलब 24 मंथ्स। 2 को 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे। रेट कितना दिया हुआ है, 6%। ठीक है, इंटरेस्ट की वैल्यू कितनी दी हुई है, रुपीज़ 1200। सबसे पहले आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे मंथली इंस्टॉलमेंट यानी कि प्रिंसिपल पूछ रहा है। ठीक है, तो इंटरेस्ट का तो फॉर्मूला होता है, आप सभी जानते हो, P इंटू में N इंटू में N प्लस वन अपॉन में R, सॉरी अपॉन में टू इंटू ट्वेल्व इंटू में आर अपॉन में हंड्रेड। ठीक है, आई की वैल्यू दी हुई है 1200, P आपको पता करना है, N की वैल्यू <coughs> वेरी सॉरी बेटा, N की वैल्यू दी हुई थी 24, हो जाएगा 24 इंटू में 24 प्लस 1 करेंगे तो हो जाएगा 25 अपॉन में 2 इंटू में 12 इंटू रेट कितना दिया हुआ था 6%, तो हो जाएगा 6 अपॉन में 100। क्लियर है। अब देखो ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व टू ज़ा, फिर ठीक है टू वन ज़ा टू वन ज़ा, कैंसिल आउट हो गया। इसके बाद समझो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। ठीक है, तो बेटा प्रिंसिपल यहाँ से कितना आ जाएगा, चलिए यहाँ पे कर देता हूँ मैं। 2 जाके इधर मल्टीप्लाई होगा, 3 जो है इसके अपॉन में आ जाएगा। तो प्रिंसिपल की वैल्यू कितनी आ गई, 1200 में इंटू में 2 अपॉन में 3। समझ में आया, 2 जाके इधर मल्टीप्लाई हुआ, 3 इसके अपॉन में आ गया। ठीक है, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, डबल ज़ीरो। फोर हंड्रेड को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर कितना आएगा, रुपीज़ एट हंड्रेड।
प्रिंसिपल कितना आ गया? 800 आ गया। अमाउंट ऑफ मैच्योरिटी यानी मैच्योर्ड वैल्यू पूछ रहा है अब, तो मैच्योर्ड वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है? पी इंटू में एन प्लस में आई, यही तो होता है ना। प्रिंसिपल कितना आ चुका है? 800 रुपया। एन कितना था? 24, देखो यहाँ पे दिया हुआ था। आई कितना दिया था क्वेश्चन में? 1200। ठीक है, 24 को 8 से मल्टीप्लाई करिए, एट फोर ज़ा थर्टी टू के टू, कैरी लगा थ्री, एट टू ज़ा सिक्सटीन प्लस थ्री कितना हो जाएगा? 19, दो ज़ीरो लिखा है, दो ज़ीरो लिख देंगे, प्लस में 1200। देखो दो ज़ीरो का दो ज़ीरो लिख दिया, क्लियर है। 2 और 2 मिलके हो जाएगा 4, 19 और 1 मिलके कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा। आंसर कितना आया? 20,400 मैच्योर्ड वैल्यू आई। प्रिंसिपल कितना आ गया? 800 रुपये आ गया। क्लियर है? अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ओके, चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, समझना उसको भी थोड़ा सा, ठीक है। देखो सोल्यूशन, मिस्टर आर के नायर जो है उनको 6,455 रुपये एक साल के अंत में मिला, जिसमें उनका रेट था 14%, यानी जो 6,455 ये आपकी मैच्योर्ड वैल्यू दी हुई है क्वेश्चन में, ठीक है। मैच्योर्ड वैल्यू कितनी दी हुई है? Rupees six thousand four hundred and fifty five. At the end of 1 year, time जो था वो 1 ईयर दिया हुआ है। 1 ईयर का मतलब क्या होगा? 12 मंथ। क्लियर है। रेट कितना दिया हुआ है? रेट दिया हुआ है 14%। क्लियर है। अच्छा, अब इसके बाद समझना बेटा, मैच्योर्ड वैल्यू का, वैल्यू का फॉर्मूला होता है, सिंपल फॉर्मूला, पी इंटू में एन प्लस में आई, ये होता है ना। अच्छा, इसके बाद समझना, पी इंटू में एन तो एज it is रहेगा, आई का भी फॉर्मूला होता है अलग से बताया था, होता है पी इंटू में एन इंटू में एन प्लस वन अपॉन में two into twenty, sorry two into twelve into में आर अपॉन में हंड्रेड, ये होता है ना। अब समझना, यहाँ पे आपको प्रिंसिपल के अलावा सब कुछ पता है, प्रिंसिपल के अलावा सब कुछ पता है, पुट कर दीजिए, आ जाएगा आंसर। <coughs> मैच्योर्ड वैल्यू कितनी है? 6455।
प्रिंसिपल की जगह पी ही रहने दीजिए, एन की वैल्यू ट्वेल्व है, प्लस प्रिंसिपल की जगह पी ही रहने दीजिए, एन की वैल्यू ट्वेल्व है, तो एन प्लस वन कितना हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा, अपॉन में टू इंटू में ट्वेल्व इंटू में आर अपॉन में हंड्रेड। ठीक है, ट्वेल्व से ट्वेल्व क्या हो गया बेटा, कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, यहाँ पे देखो इसके बाद ये बचा छः हज़ार चार सौ पचपन बराबर ट्वेल्व को पी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा ट्वेल्व पी प्लस में थर्टीन को पी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा थर्टीन पी। ठीक है ना। अच्छा, रेट भी दिया हुआ था, मैंने यहाँ पे रेट नहीं लिखा है, लेकिन रेट भी आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। चलिए अगर, अगर मैं आर की जगह फोर्टीन रख दूँ, क्योंकि रेट भी क्वेश्चन में दिया हुआ था तो जाहिर सी बातें रख सकते हैं। ठीक है, तो देखो टू वन ज़ा टू सेवन ज़ा, थर्टीन पी को जब मैं सेवन से मल्टीप्लाई कर दूंगा, यहाँ पे सेवन से मल्टीप्लाई कर दूँ तो अपॉन में क्या रहेगा, हंड्रेड रहेगा। ठीक है ना, समझ में आया कि नहीं? देखो आर की जगह मैंने फोर्टीन नहीं रखा था, उठा के फोर्टीन रख दिया, फिर टू वन ज़ा टू सेवन ज़ा कर दिया। अगले स्टेप में देखो यहाँ क्या हो जाएगा, छः हज़ार चार सौ पचपन है, हो जाएगा ट्वेल्व पी प्लस में थर्टीन सेवन ज़ा नाइन्टी वन, साथ में पी अपॉन में हंड्रेड। इसके बाद क्या क्या रखेंगे, सॉरी इसके बाद क्या करेंगे ये भी आप जानते हो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। छः हज़ार चार सौ पचपन इज इक्वल टू हंड्रेड को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा twelve hundred P plus ninety one P upon में हंड्रेड, हो जाएगा छः हज़ार चार सौ पचपन बराबर बारह सौ में नाइन्टी वन जोड़ेंगे तो हो जाएगा बारह सौ नाइन्टी वन पी अपॉन में हंड्रेड। हंड्रेड को इधर भेजोगे, इसको इधर ले आओगे, ठीक है ना, जाएगा छः हज़ार चार सौ पचपन गुणे में सौ अपॉन में one two nine one is equal to. अब देखो वन टू नाइन वन अगर आप एग्जैक्ट फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करो, one two nine one exact five times करो तो सिक्स फोर डबल फाइव आएगा। नहीं यकीन तो यहाँ पे साइड में करके देख लो। देखो यही सब तरीका होता है जहाँ पे आपको दिमाग थोड़ा सा मतलब तेज़ चलने की ज़रूरत होती है। अभी आप इसको डिवाइड करने बैठोगे फंस जाओगे, क्या पता डिवाइड भी ना हो, ठीक है ना, या क्या पता कोई बहुत बड़े नंबर से हो, मैंने किया नहीं है क्योंकि एग्जैक्टली फाइव टाइम्स में दिखाई दे रहा है मुझको, इस वजह से मैं नहीं करूँगा। ठीक है, फाइव वन ज़ा फाइव, फोर्टी फाइव, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव के फाइव कैरी लगा फोर, फाइव टू ज़ा टेन प्लस फोर फोर्टीन, फोर्टीन के फोर कैरी लगा वन, फाइव वन ज़ा फाइव प्लस वन तो हो जाएगा सिक्स। एग्जैक्ट फाइव टाइम्स में गया कि नहीं, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, तो यहाँ प्रिंसिपल कितना आ जाएगा, रुपीज़ फाइव हंड्रेड।
क्लियर है, समझ में आया बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे बेटा, समझना थोड़ा सा। <clears throat> देखो क्या कह रहा है, कह रहा है Samita has a recurring deposit account in a bank of rupees two thousand per month at the rate of ten percent per annum. जो जो भी चीज़ दी हुई है पहले इसको लिख लेते हैं ताकि हमारा क्वेश्चन आसानी से हो जाए, ठीक है। सोल्यूशन देखो इसका, दो हज़ार रुपये पर मंथ, ठीक है, यानी प्रिंसिपल आपको दिया हुआ है रुपीज़ टू थाउजेंड, रेट कितना दिया है बेटा, टेन परसेंट दिया है। मैच्योर्ड वैल्यू कितनी दी है, rupees eighty three thousand one hundred. Clear है। आपसे पूछ क्या रहा है, टोटल टाइम पूछ रहा है, नहीं एन की वैल्यू पूछ रहा है, निकाल लेंगे बेटा, क्या दिक्कत वाली बात है, ठीक है। देखो मैच्योर्ड वैल्यू का फॉर्मूला होता है, ये तो आप जानते ही हो, पी इंटू में एन प्लस में आई, ठीक है। अब इसके बाद हम आई की, आई का फॉर्मूला भी अप्लाई कर देंगे। आई का फॉर्मूला क्या होता है, पी इंटू में एन इंटू में एन प्लस वन अपॉन में टू इंटू ट्वेल्व इंटू में आर अपॉन में हंड्रेड, ठीक है। अब जो जो वैल्यू पता है उठा के आप उसमें पुट कर दो, सारी वैल्यू पता है, जाहिर सी बात है एन के अलावा, यानी टाइम ही तो हमें निकालना है, तो वही हम निकालेंगे, ठीक है। तो देखो मैच्योर्ड वैल्यू कितनी दी थी, तिरासी हज़ार एक सौ रुपये, प्रिंसिपल दिया था दो हज़ार, एन है तो साथ में एन लिख देंगे, ठीक है ना, प्लस दिया था दो हज़ार प्रिंसिपल इंटू में एन इंटू में एन प्लस वन, ठीक है, अपॉन में टू इंटू में ट्वेल्व इंटू में रेट कितना दिया था, टेन दिया था, अपॉन में हंड्रेड कर देंगे। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो यहाँ कैंसिल आउट हुआ, ठीक है, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो यहाँ कैंसिल आउट हुआ, क्लियर है। इसके बाद समझना, टू वन ज़ा टू हंड्रेड ज़ा, क्लियर है। और काटो, टू फिफ्टी ज़ा फिफ्टी ज़ा होगा ना, टू सिक्स ज़ा, और काटो, टू ट्वेंटी फाइव ज़ा टू थ्री ज़ा। इसके बाद और कट ही नहीं रहा तो और काटोगे क्या, ठीक है, बस यहाँ तक। उसके बाद फिर से अच्छा यहाँ पे लिख देता हूँ, जाएगा eight three one double zero, हो जाएगा आपका टू थाउजेंड एन प्लस में ट्वेंटी फाइव अपॉन में three N N plus one. समझ में आया ना? N into N plus one है तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो। आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो दो हज़ार को जब तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा छः हज़ार एन प्लस में, ठीक है, हो जाएगा twenty five N square plus में ट्वेंटी फाइव एन अपॉन में थ्री हो जाएगा eight three one double zero, इधर जाएगा ये। ये चीज़ समझ में आएगी नहीं, पहले ये बताओ मुझको। देखो थ्री को जब इससे मल्टीप्लाई किया तो ये छः हज़ार हो गया। ट्वेंटी फाइव एन को एन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा twenty five N square, twenty five N को जब वन से करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एन। अब इसको इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड, फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा, फिर एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर हो जाएगा। अब देखो छः हज़ार में आप पच्चीस को जोड़ दोगे क्योंकि ये भी एन का टर्म है, ये भी एन का टर्म है। पहले एन स्क्वायर का टर्म लिख लेते हैं, ठीक है, तो ये जाएगा ट्वेंटी फाइव एन स्क्वायर। अब देखो छः हज़ार भी एन का टर्म है और पच्चीस भी एन का टर्म है, तो दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा आपका छः हज़ार पच्चीस एन। इसको उठा के इधर भेजेंगे, इसको उठा के इधर भेज देंगे, ये हो जाएगा twenty five N square plus छः हज़ार पच्चीस N plus two four nine three double zero is equal to zero. अच्छा एक चीज़ और समझना, ये चीज़ जब इधर जाएगी तो प्लस के बजाय किसमें हो जाएगी, ये माइनस में हो जाएगी। क्लियर है, समझ में आया? अब देखो अब इन तीनों में क्या कोई नंबर है जो कॉमन निकल रहा है? क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, ठीक है, हमको क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी होगी। अब दूसरे पेज का इस्तेमाल कर लेते हैं क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अभी थोड़ा बड़ा जाएगा। फिलहाल समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ, इन तीनों में कोई नंबर है जो कॉमन निकल रहा हो तो है बेटा ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। ट्वेंटी फाइव को आप बाहर निकाल लो, अंदर क्या बचेगा, एन स्क्वायर बचेगा प्लस छः हज़ार पच्चीस को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे तो टू बार में जाएगा पहले, कितना जाएगा फिफ्टी, जो बचेगा वन ज़ीरो और टू वन ज़ीरो टू हो जाएगा, फिर फोर बार में जाएगा, फोर बार में जाएगा हंड्रेड, फिर बचेगा टू और फाइव ट्वेंटी फाइव, फिर वन बार में जाएगा, साथ में एन हो जाएगा माइनस। अब देखो इसको करेंगे तो ट्वेंटी फाइव ये नाइन बार में जाएगा सबसे पहले, तो कितना बचेगा दो सौ पच्चीस, ठीक है। टू फोर्टी नाइन में से जब आप दो सौ पच्चीस को माइनस करोगे तो बचेगा ट्वेंटी फोर, आगे लिखा है थ्री, यानी टू फोर्टी थ्री बचेगा। टू फोर्टी थ्री अगेन कितनी बार में जाएगा, नाइन बार में, दो सौ पच्चीस, ठीक है। अब देखो टू फोर्टी थ्री में से जब आप समझना बेटा, 243 में से जब आप 225 को माइनस करोगे तो कितना बचेगा? बताओ कितना बचेगा? 18 बचेगा, 18। आगे एक जीरो लिखा है यानी 180, तो ये कितनी बार में जाएगा? 7 बार में जाएगा। 175 डिवाइड कर रहा हूँ बेसिकली, ठीक है, नहीं समझ में आया तो लिख के डिवाइड कर लेना। 175, 180 में से 175 माइनस करोगे तो 5 बचेगा, आगे लिखा है 0, 50 हो जाएगा। फिर 25 टू ज़ा कितना हो जाएगा? 50 हो जाएगा, इज इक्वल टू 0। यानी आपको फाइनल क्वेश्चन क्या मिल गई? एन का square plus two forty one n minus में नाइन नाइन सेवन टू बराबर जीरो। अब वही चीज़ इसको सॉल्व करना होगा। इसको सॉल्व कैसे करते हैं ये तो मैं कितनी बार बता चुका हूँ। ये जो आपका कांस्टेंट टर्म है इसको उठा के एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करा देते हैं। यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट तो कुछ है नहीं, तो बाय डिफॉल्ट वो वन होगा। नाइन नाइन सेवन टू को वन से मल्टीप्लाई कराओगे तो nine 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 seven two ही आएगा। उसके बाद हम इसका एलसीएम लेंगे और एलसीएम लेने के बाद कुछ उस तरीके से पैटर्न बनाएंगे अपना कि हमको टू फोर्टी वन मिल जाए प्लस या माइनस करने पे, ठीक है। चलिए वो चीज़ कर लेते हैं, समझ में आ जाएगी। Nine nine seven two, two से रिड्यूस किया कितना बचेगा? टू फोर ज़ा, टू नाइन ज़ा एट्टीन, फिर टू सिक्स ज़ा कितना हो जाएगा? सिक्सटीन। उसके बाद हो जाएगा, सॉरी टू सिक्स ज़ा कह रहा हूँ, टू एट ज़ा होगा ना सिक्सटीन, अभी तो गलत हो जाता। तो वन और two twelve, two two six ज़ा हो जाएगा। फिर टू से रिड्यूस करो, ट्वेंटी फोर बार में ये नाइन हो जाएगा, ठीक है, एट्टीन। उसके बाद हो जाएगा आपका थ्री बार में, फिर थ्री से रिड्यूस कर दो, थ्री एट ज़ा, थ्री थ्री ज़ा, थ्री वन ज़ा, फिर थ्री से करो, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू और थ्री बचेगा, फिर सेवन बार में जाएगा, फिर टू और वन बचेगा, ठीक है ना, फिर सेवन बार में जाएगा, ठीक है। और टू सेवेंटी सेवन को आप एज it is लिख दो। ये भी मेरे ख्याल से प्राइम नंबर है, किसी नंबर से मेरे ख्याल से डिवाइड नहीं हो रहा है, ठीक है। तो देखो टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है ना। Two seventy one, sorry two seventy seven में से अगर आप थर्टी सिक्स को माइनस करो तो कितना बचेगा? टू फोर्टी वन ही तो बचेगा ना। यानी आपको वो पैटर्न मिल गया है। अगर पैटर्न मिल गया तो उठा के अप्लाई कर दो, ठीक है। कितना हो जाएगा एन स्क्वायर, ठीक है ना, प्लस में टू सेवेंटी सेवन एन माइनस में थर्टी सिक्स एन और माइनस में nine nine seven two is equal to zero. दिखाई दे रहा है कि नहीं? अच्छा, इसके बाद समझना, इन दोनों में कॉमन क्या लेंगे? यहाँ पे एन की पावर टू है, यहाँ पे एन की पावर वन है, तो एन कॉमन ले लेंगे, क्या बचेगा? N plus two seventy seven बचेगा।
इन दोनों में कॉमन क्या लेंगे, एक तो माइनस साइन कॉमन लेंगे और एक थर्टी सिक्स कॉमन लेंगे। थर्टी सिक्स दोनों में कॉमन आएगा, ठीक है, आप करके देख लीजिएगा। यहाँ पे एन बचेगा, अच्छा माइनस साइन तो आप ऑलरेडी बाहर कॉमन ले चुके हैं तो अंदर प्लस बचेगा। नाइन नाइन सेवन टू को जब आप थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा आपका two seventy seven is equal to zero. एक ब्रैकेट में आएगा आपका n plus two seventy seven, एक ब्रैकेट में आएगा आपका n minus thirty six is equal to zero, ठीक है ना। एक बार आप इसको जीरो के बराबर पुट करेंगे, एक बार इसको जीरो के बराबर पुट करेंगे, तो यहाँ पे पुट कर लेते हैं, ठीक है ना। दिखाई दे रहा है कि नहीं? अच्छा, ये हो जाएगा आपका एन प्लस में two seventy seven is equal to zero, तो यहाँ पे एन की value minus two seventy seven आएगी, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि भैया टाइम आपका कभी भी नेगेटिव तो हो नहीं सकता। एक बार पुट करेंगे n minus thirty six is equal to zero, तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टी सिक्स आएगी। और एक बात ध्यान रखिएगा, ये जो थर्टी सिक्स आई है ना, ये मंथ में आई है, ये आपका मंथ में आएगी। आंसर आपका यही वाला है, ये वाला नहीं है। थर्टी सिक्स जो आई है ये मंथ में आई है। अगर इसको आप ईयर में कन्वर्ट करना चाहते हो तो बारह से डिवाइड कर देंगे, ठीक है, कितना मिलेगा आपको, थ्री ईयर मिलेगा। क्लियर है बेटा अच्छे से? स्टूडेंट अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक जरूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.